नमस्कार किसान साथियों, बात करते हैं आलू के भविष्य के बारे में। क्या आलू का जो भविष्य है वो बदल सकता है या नहीं, या कोल्ड स्टोरों की जो स्थिति है वो कैसी देखने को मिल रही है? तो सारी जानकारी के साथ हम आपको कुछ आंकड़ों के आधार पर किसान साथियों इस वीडियो में फुल डिटेल के साथ बताएंगे कि आलू के जो भाव में लगातार आ रही मंदी का जो कारण है वो क्या है और इसका जो भविष्य है आगे चल के कैसा रहेगा, कुछ बदलता हुआ नज़र आएगा या नहीं। तो चलिए किसान साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। अब हम आपको इस वीडियो में अपनी राय के साथ आपको फुल जानकारी के साथ बताएंगे। तो चलिए किसान साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अनुरोध है आपसे, अगर आपने हमारे ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम कोई भी कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन जरूर आपके पास पहुंचेगा। तो चलिए किसान साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें आलू के भविष्य के बारे में, किसान साथियों आलू का भविष्य इस साल किसान साथियों बहुत ही सामान्य रहने वाला है, क्योंकि किसान साथियों मैंने बहुत सारे किसान साथी और बहुत सारे व्यापारियों पर बात की है, उनका कहना यही है कि इस साल ना तो ज़्यादा बम्पर तेज़ी देखने को मिलेगी और ना ही आपका आलू फेंकेगा। तो ऐसे में उन्होंने बताया है जो आलू का रेट है वो एक तरीके से जो सामान्य देखने के जो आसार हैं वो संपूर्ण तरीके से लग रहे हैं। तो इस वर्ष उन्होंने बताया जो आलू का रेट है वो सामान्य देखने को मिलेगा। अगर किसान साथियों इस समय की बात करें तो 500-700 रुपये तक के भाव में जो आलू है वो देखने को मिल रहा है। ऐसे में किसान भाइयों की जो लागत है वो भी नहीं निकल रही है। अगर बात करें किसान साथियों कोल्ड स्टोरों की, तो कोल्ड स्टोरों की जो स्थिति है वो अस्सी से पचासी परसेंट फुल हो चुकी है, क्योंकि इस साल पिछले साल की अपेक्षा इस साल कोल्ड स्टोरों में आलू की जो वृद्धि है वो कुछ ज़्यादा ही देखने को मिली है। किसान भाइयों ने अपनी जो रुचि है कोल्ड स्टोरों में अपना आलू भंडारण करने पर जताई है। तो ऐसे में किसान साथियों, किसान भाइयों का कहना यह है कि अगर हम घर पर डंप करते हैं तो ज़्यादा गर्मी के कारण हमारा आलू ख़राब भी हो सकता है। वहीं पर अगर हम कोल्ड स्टोरों में रखते हैं आलू, तो कोल्ड स्टोरों में जो एक स्थिति है वो हमारा जो आलू है वो एक कम से कम सही सलामत तो देखने को मिलेगा। उनका कहना ये है कि अगर ज़्यादा बम्पर तेज़ी नहीं देखने को मिलती है तो एक अच्छा सा माहौल, एक सामान्य माहौल तो देखने को मिलेगा। तो किसान साथियों अगर कोल्ड स्टोर की स्थिति की बात करें तो इस वर्ष अस्सी से पचासी परसेंट जो कोल्ड स्टोर है वो फुल हो चुके हैं और आने वाले समय में आसार ऐसा लगाया जा रहा है कि जितने भी कोल्ड स्टोर बचे हैं वो सारे के सारे फुल हो जाएंगे। अगर बात करें हार्वेस्टिंग की तो किसान साथियों पाँच छः सात परसेंट ही हर एक क्षेत्र में जो हार्वेस्टिंग है वो बची है मात्र। ये भी किसान साथियों कुछ आने वाले दिनों में ये भी पूरी हो जाएगी। तो किसान भाइयों कुछ आंकड़े के अनुसार हमारी तो राय ये थी, अगर आपकी राय क्या है, कैसा माहौल रहेगा, कितनी हार्वेस्टिंग होने को है, आप किस क्षेत्र से हैं, आपके क्षेत्र में कैसा माहौल है, हमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम आपकी कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार ज़रूर करेंगे।